ayodhya के ram mandir में दिए जाने वाले सबसे कीमती और anokhe uphar। Number एक, सोने के कलश और धनुष बाण। पटना के हनुमान गढ़ी मंदिर की ओर से ayodhya के ram mandir को 10 करोड़ रुपए, सोने का कलश और सोने का धनुष बाण भेंट किया गया, जो कि अब तक की सबसे बड़ी भेंट है। नंबर दो, सोने की चरण पादुका। चौसठ वर्ष के चल्ला श्रीनिवास शास्त्री ने सोने और चांदी से बनी 8 किलो की चरण पादुका को अपने सिर पर रख नंगे पांव हैदराबाद से ayodhya आए और योगी आदित्यनाथ को चरण पादुका भेंट किया। नंबर तीन, 600 किलो घी। राजस्थान के जोधपुर से ayodhya के ram mandir के लिए 600 किलो घी 108 कलशों में रखकर जोधपुर से 5 रथों में ayodhya लाया गया। इस घी से भगवान श्री राम का अभिषेक किया जाएगा और 22 तारीख को इस घी से पूरे ayodhya ram mandir में दीप जलाए जाएंगे। नंबर 4, 108 फीट लंबी अगरबत्ती। गुजरात से ayodhya आई 108 फीट लंबी अगरबत्ती। इसे इसकी लागत लगभग 3 से 4 लाख पड़ी है। कहा जाता है यह अगरबत्ती 1.5 से 2 महीने तक जलेगी और आसपास के 3 से 4 किलोमीटर तक इसकी खुशबू से भक्तों का मन मोहेगी। नंबर 5, 400 किलो का ताला। अलीगढ़ के एक बुजुर्ग जोड़े सत्यप्रकाश शर्मा और उसकी पत्नी ने ayodhya के ram mandir के लिए 400 किलो का ताला भेंट किया। आपको बता दूं कि इस ताले को बनाने में 6 महीने का समय लगा। बात करें इसकी लंबाई की तो वो 10 फीट है और इसकी चौड़ाई 4 फीट है। नंबर 6, 9 देशों का समय बताने वाली घड़ी। लखनऊ के अनिल साहू ने ayodhya के ram mandir के लिए एक अनोखी घड़ी बनाकर भेंट की है, का मन मोहेगी। नंबर 5, 400 किलो का ताला। अलीगढ़ के एक बुजुर्ग जोड़े सत्यप्रकाश शर्मा और उसकी पत्नी ने ayodhya के ram mandir के लिए 400 किलो का ताला भेंट किया। आपको बता दूं कि इस ताले को बनाने में 6 महीने का समय लगा। नंबर 6, 9 देशों का समय बताने वाली घड़ी। लखनऊ के अनिल साहू ने ayodhya के ram mandir के लिए एक अनोखी घड़ी बनाकर भेंट की है, जो 9 देशों का समय बताती है। नंबर 7, 1100 किलो का दीप। ayodhya के ram mandir के लिए गुजरात के वडोदरा से 1100 किलो का विशाल दीप पहुंचा। यह दीप इतना विशाल है कि इस दीप में 500 किलो घी समा सकता है। इस दीप को जलाने के लिए 15 किलो रुई का बाती बनाई गई है। कहा जाता है इस दीप को जब जलाया जाएगा तो ये लगभग 2 से 2.5 महीने तक जलेगी।